हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। तो सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, एक बार बता दीजिए आप लोग कैसे हैं। तो देखिए यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम लोग bihar board इंटर परीक्षा के लिए जो बायोलॉजी का चैप्टर 2 है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, उसका यहाँ आप देखिए टॉप vvi objective प्रश्न बताएंगे। जो इसमें जो भी टॉप vvi objective प्रश्न यानी ए टू जेड ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताने वाले हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखना है। और इसमें से जो भी प्रश्न अगर आपको मान लीजिए याद नहीं है उसे आप लोग लिख के नोटबुक पे याद कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे चैनल पे आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकॉन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। साथ में वीडियो को बाबू आप लोग लाइक नहीं किए हैं, फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। और यहाँ आप देखिए इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री में देंगे, तो क्लास के अंत में बताएंगे कि आप लोग इसका पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और जो भी बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, यहाँ पे हम अपना व्हाट्सएप नंबर लिख देते हैं इक्यानवे पैंतीस चौहत्तर बीस चौबीस। आप इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए बाबू बिना किसी देरी के हम एक एक महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को बताते हैं। तो एक एक प्रश्न आप लोग ध्यान में रख के उसको याद करते चलिएगा। तो देखिए यहाँ पे पहला नंबर प्रश्न क्या है कि हवा के द्वारा परागित होने वाले फूलों को हम क्या कहते हैं। तो इसमें बहुत सारे बच्चे क्या बोलते हैं कि हवा परागित कहते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पढ़िए कि हवा के द्वारा परागित होने वाले फूलों को हम क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं वायु परागित। क्या कहते हैं बाबू, यहाँ पे देखिए वायु परागित कहते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे क्या होने वाला है, बी ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसे आप लोग याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए। अगला प्रश्न क्या है, यहाँ आप देखिए दो नंबर, दो नंबर प्रश्न क्या है कि अनुमिल्य पुष्प निश्चित रूप से होते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी ये दो से तीन बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, अनुमिल्य पुष्प निश्चित रूप से होते हैं, तो ये होते हैं आप देखिए स्वपरागित। क्या होते हैं बाबू, स्वपरागित होते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे क्या होने वाला है, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होने वाला है, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर क्या होगा बाबू, ए ऑप्शन इसका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए। यहाँ आप देखिए तीन नंबर प्रश्न में क्या है कि एंटोमोफिलिस पुष्प में परागण का माध्यम होता है। किसमें बाबू, तो एंटेमोफिलिस पुष्प में यहाँ आप देखिए परागण का माध्यम क्या होता है, यानी चींटी के द्वारा होता है कि कीट के द्वारा होता है कि पक्षी के द्वारा होता है कि हवा के द्वारा होता है। तो अगर आपसे पूछे तो एंटेमोफिलिस पुष्प में देखिए यहाँ पे कीटों के द्वारा परागण होता है। किसके द्वारा होता है, कीटों के द्वारा होता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर होगा, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे, और अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए, क्योंकि ये पहले क्लास में ये क्वेश्चन हम आपको पढ़ा चुके हैं। यहाँ आप देखिए चार नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया है आपसे कि नारियल में तरल एवं गुद्देदार पदार्थ होते हैं। क्या होते हैं बाबू? भ्रूण होते हैं कि भ्रूण पोष होते हैं? फटाफट आप लोग आंसर दे दीजिए। तो इसका यहाँ पे लिखा है कि नारियल में तरल एवं गुद्देदार पदार्थ क्या होते हैं, तो ये होते हैं भ्रूणपोष। क्या होते हैं बाबू? यहाँ आप देखिए भ्रूणपोष होते हैं। और नारियल क्या है बाबू? नारियल फल फल को हम क्या बोलते हैं? इसे सत्य फल भी कहा जाता है। क्या बाबू यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि नारियल को हम सत्य फल भी कहते हैं। और नारियल में तरल एवं जो गुद्देदार पदार्थ होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं भ्रूणपोष। यहाँ पे क्या होगा? सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है यहाँ आप देखिए, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यानी मोस्ट वीवीआई प्रश्न होने वाला है आपके एग्जाम के लिए बाबू। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में यानी प्राइमरी प्राइमरी में आप देखिए ऑटोमोस की संख्या कितनी होती है। यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में यानी प्राथमिक में पूछा है कि प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में आप देखिए ऑटोमोस की संख्या, तो आप लोग भूल से भी छियालीस पे यानी टिक मत कर दीजिएगा। कितना यहाँ देखिए छियालीस पे आपको बिल्कुल भी टिक नहीं करना है। क्या पूछा है कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में यानी प्राइमरी में ऑटोमोस की संख्या कितनी होती है, तो ये होती है चौवालीस। कितना होता है? चौवालीस होता है, याद रखिएगा। यहाँ पे क्या होगा? ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अब आगे नंबर प्रश्न पे, और ये भी प्रश्न बार बार यानी यहाँ आप देखिए तीन से चार बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। छः नंबर प्रश्न में देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि पुष्पी पौधों में यहाँ आप देखिए भ्रूण पोष में कितने गुणसूत्र होते हैं। क्या पूछा है कि पुष्पी पौधों में भ्रूण सूत्र में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो ये कितने होते हैं बाबू? यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा, तो ये होते हैं थ्री एन। कितने बाबू? थ्री एन होते हैं। जो भी बच्चा सी ऑप्शन बताएगा बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। यहाँ पे क्या होगा? सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा और इसका पीडीएफ हम दे देंगे, आप लोग जाके आराम से डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो के अंत में हम बता देंगे कैसे आपको डाउनलोड करना है। और ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, जाके आप लोग फटाफट जरूर दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सात नंबर है। सात नंबर प्रश्न क्या है कि युग्मक बनाने की क्रिया को हम क्या कहते हैं। Very very most VVI important प्रश्न है और इसे आप लोग याद कर लीजिएगा कि युग्मक बनाने की क्रिया को हम क्या कहते हैं, तो युग्मक बनाने की क्रिया को हम कहते हैं युग्मक जनन। क्या कहते हैं? युग्मक जनन कहते हैं। यहाँ पे क्या होगा? बी ऑप्शन इसका क्या होगा? हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए जो भी चैप्टर टू का यहाँ देखिए पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन है उसका ऑल वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम इसी वीडियो में बता देंगे, यानी एक ही चैप्टर में आप देखिए पूरा ऑब्जेक्टिव प्रश्न खत्म कर देंगे और जो भी इस चैप्टर से क्वेश्चन आएगा इसी वीडियो में से आएगा, तो सभी प्रश्नों को आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न क्या है कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं, और यहाँ आप देखिए 2022 में ये प्रश्न पूछा गया है, मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। यहाँ पे आपको क्या बताना है कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं, पत्तियों पर कि तनों पर कि दोनों पर कि इनमें से कोई नहीं। दस सेकंड का टाइम देते हैं, देखते हैं कौन सा बच्चा यहाँ पे सही जवाब दे देता है। चलिए देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाया जाता है। तो यहाँ आप देखिए बहुत सारे बच्चे गलती जवाब देंगे। हाइड्रिला पहले समझिए क्या होता है। तो हाइड्रिला क्या होता है, जलीय जंगली घास होता है। क्या होता है बाबू, ये जलीय जंगली घास होता है। हाइड्रिला क्या होता है, जलीय जंगली घास होता है। जलकुंभी क्या होता है, जलीय जंगली घास होता है। और जलीय जंगली घास जितने भी होते हैं उसमें क्या होता है, रंध्र नहीं पाया जाता है। जितने भी जलीय जंगली घास होते हैं उसमें क्या होता है, रंध्र पाया ही नहीं जाता है। तो यहाँ पे क्या लिखा है आप लोग ध्यान से पढ़िएगा कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाया जाता है। तो रंध्र तो इसमें पाया ही नहीं जाता है, तो ना तो पत्ती पे पाया जाएगा, ना तने पर पाया जाएगा, ना दोनों पे पाया जाएगा। इनमें से क्या होगा, इनमें से कोई नहीं, यानी इसमें क्या होता है, रंध्र पाया ही नहीं जाता है। क्यों नहीं पाया जाता है कि हाइड्रिला जो होता है और जलकुंभी जो होता है वो क्या होता है, जलीय जंगली घास होता है और इसमें रंध्र नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पे क्या होगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आप देखिए नौ नंबर प्रश्न पे, नौ नंबर प्रश्न क्या है यहाँ पे देखिए कि परागण का बाह्य चोल बना होता है। तो यहाँ आप देखिए परागण का अगर आपसे पूछेगा कि बाह्य चोल यानी बाहर का आवरण किससे बना होता है, तो परागकण का यहाँ आप देखिए बाहर का जो आवरण यानी बाह्य चोल बना होता है वो स्पोरोपोलेनिन का बना होता है। किसका बाबू, स्पोरोपोलेनिन का बना होता है। यहाँ पे क्या होगा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है, ये दस नंबर और ये 2016 में पूछा गया प्रश्न है, यानी ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्या पूछा है कि निम्न में से कौन कीट भक्षी पौधा होता है। यहाँ आप देखिए कीट भक्षी यानी वैसा पौधा जो कीटों को खाता हो, यानी छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को खाता हो, उसे हम क्या कहते हैं, कीट भक्षी कहते हैं। तो यहाँ आप देखिए वैसा पौधा जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को खाता है उसे क्या कहते हैं हम, कीट भक्षी पौधा कहते हैं। तो यहाँ आप देखिए आपसे यही पूछा गया है कि निम्न में से कौन कीट भक्षी पौधा होता है। तो यहाँ आप देखिए पहला ऑप्शन है ड्रोसेरा है और यहाँ आप देखिए नेफेंथिस है और दोनों है और यहाँ आप देखिए हाइड्रिला है। तो हाइड्रिला तो आप लोग ऐसे ही काट सकते हैं, इसको क्यों काट सकते हैं, क्योंकि हम आपको अभी बताएं कि हाइड्रिला क्या होता है, ये तो जलीय जंगली घास होता है। तो क्या होता है, इसमें रंध्र तो पाया ही नहीं जाता है। तो यहाँ आप देखिए खाने का तो इसमें यहाँ आप देखिए कोई भी लॉजिक लगेगा नहीं। यहाँ पे क्या लिखा है कि कौन कीट भक्षी पौधा होता है, तो याद रखिएगा आप लोग कि ड्रोसेरा जो होता है वो क्या होता है, कीट भक्षी पौधा होता है। और यहाँ आप देखिए नेफेंथिस जो भी होता है ये भी क्या होता है, ये भी कीट भक्षी पौधा होता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा, ए और बी दोनों ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। यानी सी ऑप्शन यहाँ पे क्या होने वाला है, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर होने वाला है। आप लोग इसे याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आप देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न पे, ग्यारह नंबर प्रश्न क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि मक्का में प्रोटीन युक्त एंडोस्पर्म को कहते हैं। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। जो मक्का होता है उसमें प्रोटीन युक्त जो एंडोस्पर्म होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम क्या कहते हैं? तो एलियोरिन भित्ति कहते हैं। क्या बाबू? एल्यूरिन भित्ति कहते हैं, याद रखिएगा। यहाँ आप देखिए एल्यूरिन वाल्स, यहाँ आप देखिए क्या बोलते हैं उसको, एल्यूरिन भित्ति कहते हैं। यहाँ पे क्या होगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल ही इसका सही जवाब होने वाला है। चलिए ये आ गया एकदम महत्वपूर्ण प्रश्न। यहाँ पे आप लोग बारह नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए कि एक अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से कितने नर युग्मक बनते हैं। यहाँ पे आप लोग ये बात ध्यान में रखिएगा, क्या पूछा है, कितने नर युग्मक, नर युग्मक पूछा है, मादा युग्मक नहीं पूछा है। तो यहाँ आप देखिए एक अर्धसूत्री, वो भी किससे, तो एक अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से कितने नर युग्मक बनते हैं, तो कितने नर युग्मक बनेंगे बाबू, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा। तो यहाँ आप देखिए कितना बनता है, चार बनता है। नर युग्मक कितना बनता है अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से, तो चार बनता है। तो ऑप्शन कौन से है, तो ऑप्शन ए में दिख रहा है कि चार है, तो यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर होगा। इसे आप लोग याद रखिएगा, वेरी वेरी महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है यहाँ आप देखिए तेरह नंबर, तेरह नंबर प्रश्न क्या है कि आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है। और ये यहाँ आप देखिए आपके फाइनल जो board परीक्षा होने वाला है उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो यहाँ आप देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट हम लिख देते हैं। चलिए आप लोग इसका जवाब दीजिए कि आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है, तो आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक है वॉन वेयर। यहाँ पे ध्यान रखिएगा वॉन वेयर। आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है, तो वॉन वेयर है। और यहाँ आप देखिए भारतीय भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है, तो यहाँ आप देखिए ये आप लोग अगर आपसे पूछे कि भारतीय यहाँ आप देखिए भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है, तो आप लोग क्या जवाब दीजिएगा, तो आप लोग जवाब दीजिएगा यहाँ आप देखिए पी महेश्वरी। कौन है बाबू, भारतीय भ्रूण विज्ञान का जनक अगर आपसे पूछे, आधुनिक इसमें पूछा है, क्या पूछे, आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक। आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक क्या होते हैं, तो यहाँ आप देखिए वन वेयर है। लेकिन भारतीय भ्रूण विज्ञान के जनक पूछे तो पी महेश्वरी होता है। पी महेश्वरी का पूरा नाम अगर आपसे पूछे तो यहाँ आप देखिए पंचानन महेश्वरी होता है। क्या होता है यहाँ आप देखिए, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा क्या होता है पंचानन। यहाँ पे देखिए क्या होता है पंचानन, यहाँ पे देखिए महेश्वरी होता है। इसे आप लोग याद रखिएगा, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, पी महेश्वरी बोलते हैं। तो ये सब यहाँ आप देखिए एक एक टॉपिक है, इसको याद कीजिएगा तो आपके फाइनल board परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है यहाँ आप देखिए चौदह नंबर, और इसका जवाब सभी हमारे स्टूडेंट दे दीजिए, जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट हैं यहाँ पे आप लोग इसका जवाब दीजिए। चौदह नंबर प्रश्न में देखिए क्या पूछा गया है कि एंडोस्पर्म द्वारा किसे पोषण दिया जाता है। तो एंडोस्पर्म द्वारा हम भ्रूण को पोषण देते हैं। किसको बाबू, एंडोस्पर्म से हम कभी भी भ्रूण को पोषण देते हैं। डी ऑप्शन क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दे दीजिए बाबू फटाफट यहाँ पे यहाँ पे देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है पंद्रह नंबर की, इनमें से किसका पुष्पासन खाया जाता है? क्या पूछा है, किसका पुष्पासन खाया जाता है, या पूछ देगा इनमें से किसका मांसल पुष्पासन खाया जाता है। तो यहाँ देखिए जो सेब होता है उसका हम क्या खाते हैं, पुष्प खाते हैं, यानी मांसल पुष्पासन खाते हैं। यहाँ पे क्या होगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे शरीफा का क्या खाते हैं, बीज चोल खाते हैं, और लीची का भी क्या खाते हैं हम लोग, बीज चोल खाते हैं। और यहाँ पे क्या लिखा है यहाँ पे कि इनमें से किसका पुष्पासन खाया जाता है, यानी मांसल पुष्पासन किसका खाया जाता है, तो हम सेब का खाते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है, आप देखिए सोलह नंबर, सोलह नंबर प्रश्न में देखिए तो क्या पूछा गया है कि स्तनधारियों के शुक्राणुओं के मध्य भाग में क्या पाया जाता है। वीवीआई एकदम एकदम क्या है, भुला भटक के आई वाला ऑब्जेक्टिव नहीं है, मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि स्तनधारी के शुक्राणुओं के मध्य भाग में क्या पाया जाता है, तो क्या पाया जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। क्या यहाँ पे ध्यान रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, हंड्रेड परसेंट इसका सही जवाब हो जाएगा, आप लोग इसे याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, ये तो एकदम हलवा प्रश्न है। चलिए यहाँ पे आप लोग इसका जवाब दे दीजिए फटाफट, क्योंकि ये प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। यहाँ पे आप लोग सत्रह का आंसर दीजिए कि बीज चोल खाया जाता है, किसका हम बीज चोल खाते हैं बाबू, शरीफा का खाते हैं कि सेब का खाते हैं कि नारंगी का खाते हैं कि इनमें से सभी का खाते हैं। तो सेब का हम क्या खाते हैं, मांसल पुष्पासन खाते हैं। तो ये तो ऐसे इनमें से सभी और सेब गलत हो जाएगा, नारंगी का हम नहीं खाते हैं, लेकिन शरीफा का हम क्या करते हैं, बीज चोल खाते हैं। क्या करते हैं, बीज चोल, यानी बीज के ऊपर लगा होता है उसका फल वहीं खाते हैं। या बीज चोल का मतलब क्या होता है, कपड़ा हो गया। तो यहाँ पे देखिए जो बीज के ऊपर लगा होता है फल उसको खाते हैं। तो यहाँ पे देखिए शरीफा का हम क्या खाते हैं, बीज चोल खाते हैं। ए ऑप्शन क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न का आप लोग फटाफट आंसर दे दीजिए। चलिए अगला प्रश्न यहाँ आप देखिए अठारह नंबर में क्या पूछा गया है कि भूमि फलनी फल कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे आलू तो फल नहीं है, प्याज भी फल नहीं है, अदरक भी फल नहीं है, तो भूमि फलनी फल पूछे अगर आपसे तो देखिए यहाँ पे मूंगफली क्या होता है, भूमि फलनी फल होता है। यहाँ पे क्या होगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे क्या होगा, सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दे दीजिए बाबू फटाफट यहाँ पे। अगला प्रश्न क्या है, आप देखिए उन्नीस नंबर के निम्न में से किस पादप में बीज तो बनता है लेकिन पुष्प क्या होता है, नहीं बनता है। आ गया एकदम महत्वपूर्ण प्रश्न। यहाँ पे आपको बताना है कि ऐसा कौन सा पादप है जिसमें बीज तो बनेगा लेकिन बिना फूल के, बिना पुष्प यानी बिना फूल के। तो यहाँ आप देखिए इसमें तो फूल होता है, बीज भी होता है, पुदीना में भी होता है, पपीता का भी फूल होता है, लेकिन चिड़ ऐसा है जिसमें क्या होगा बाबू, पुष्प नहीं बनेगा लेकिन बीज बनेगा। तो यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर होगा। एक बार फिर से बताते हैं आपको कि निम्न में से किस पादप में बीज तो बनता है लेकिन पुष्प नहीं बनता है। तो चिड़ में क्या होता है, बीज तो बनेगा पुष्प नहीं बनेगा। डी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दे दीजिए यहाँ पे कि द्विनिषेचन का परिणाम होता है। यहाँ आप देखिए, यहाँ पे आ गया आपके एग्जाम वाला प्रश्न कि द्विनिषेचन का परिणाम क्या होता है। तो आप लोग इसमें से बताइए कि बीज पत्र होता है कि बीजांड काय होता है कि भ्रूणपोष होता है कि भ्रूण होता है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा कि द्विनिषेचन पूछा है, तो द्विनिषेचन का परिणाम क्या होता है, तो भ्रूणपोष। कभी भी अगर आपसे पूछे कि द्विनिषेचन का परिणाम क्या होता है तो भ्रूणपोष होता है। हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा। याद रखिएगा यहाँ पे क्या होगा, एंडोस्पर्म, याद रखिएगा भ्रूणपोष का मतलब एंडोस्पर्म। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले नंबर पे। अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए। देखिए यहाँ पे 21 नंबर प्रश्न क्या है कि भारतीय यहाँ आप देखिए आवर्तबीजी भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है। अभी जस्ट अभी हम आपको बताए हैं, तो 10 सेकेंड टाइम देते हैं, देखते हैं कौन सा मेरा बच्चा यहाँ आप देखिए जवाब दे देता है कि भारतीय आवर्तबीजी भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है। चलिए फटाफट आप लोग जवाब दीजिए यहाँ पे। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे बता रहे हैं डी ऑप्शन पी महेश्वरी, बहुत बढ़िया। आधुनिक पूछेगा तो कौन है, आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है, तो यहाँ आप देखिए वन वेयर है, लेकिन भारतीय आवर्तबीजी भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है, तो पी महेश्वरी है, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ आप देखिए बाईस नंबर पे, बाईस नंबर प्रश्न में देखिए तो क्या पूछा गया है। बाईस नंबर प्रश्न है कि एक प्रारूपिक आवर्तबीजी भ्रूण कोश प्राय होता है, एक कोशिकीय होता है कि दो कोशिकीय होता है, पांच कोशिकीय होता है कि सात कोशिकीय होता है। तो यहाँ पे आपको यही जवाब देना है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा कि एक प्रारूपिक आवर्तबीजी भ्रूण कोश प्राय होता है, ये होता है सात कोशिकीय। कितने कोशिकीय, सात, सेवन कोशिकीय होता है, याद रखिएगा। यहाँ आप देखिए बहुत बढ़िया, सात सेल होते हैं, इसका क्या होता है बाबू, सात सेल होता है। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा, डी ऑप्शन पे क्या कीजिएगा, एग्जाम में आएगा तो टिक करके आइएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं यहाँ पे अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है, यहाँ आप देखिए तेईस नंबर, तेईस नंबर प्रश्न क्या है कि चींटियों द्वारा परागण को क्या कहते हैं। दो से तीन बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, तो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पे आप लोग जवाब दीजिए कि चींटियों द्वारा परागण को हम क्या कहते हैं, तो चींटियों द्वारा परागण को हम क्या कहते हैं, तो मर्मिकोफिली कहते हैं। क्या, मर्मिकोफिली कहते हैं। क्या कहते हैं, मर्मिकोफिली कहते हैं। बी ऑप्शन यहाँ आप देखिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। यहाँ आप देखिए मर्मिकोफिली कहते हैं, बी ऑप्शन पे आप लोग टिक कीजिएगा, एग्जाम में आएगा तो हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे चौबीस का आंसर दीजिए। तो यहाँ आप देखिए चौबीस नंबर प्रश्न क्या है कि सेमल में किसके द्वारा परागण होता है। यहाँ आप देखिए आप लोग बताइए, जो यहाँ देखिए जो सेमल होते हैं उसमें किसके द्वारा परागण होता है, चमगादड़ के द्वारा, पक्षी के द्वारा, जल के द्वारा, वायु के द्वारा। यहाँ आप देखिए अगर आपसे पूछे कि सेमल में किसके द्वारा यहाँ आप देखिए परागण होता है, तो ये होता है चमगादड़ के द्वारा। इसमें किसके द्वारा होता है, चमगादड़ के द्वारा होता है। सेमल में कभी भी परागण चमगादड़ के द्वारा होता है। ए ऑप्शन क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए। यहाँ पे अगला प्रश्न में यहाँ आप देखिए 25 नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया है कि भ्रूणपोष की उत्पत्ति किससे होती है। यहाँ पे पूछा गया है कि भ्रूणपोष की उत्पत्ति किससे होती है, तो भ्रूणपोष की उत्पत्ति यहाँ आप देखिए गुरु बीजाणु से होती है। यहाँ आप देखिए किससे होता है, भ्रूणपोष की उत्पत्ति गुरु बीजाणु से होती है। डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट इसका सही जवाब हो जाएगा, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए फिर से बताते हैं, भ्रूणपोष की उत्पत्ति किससे होती है, तो गुरु बीजाणु से होती है। डी ऑप्शन यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न का यहाँ पे आंसर दीजिए। तो अब तो प्रश्न इसका खत्म हो गया, यानी वीवीआई जितना भी यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न था इसका हम आपको बता दिए हैं। तो आप लोग क्या कीजिएगा, अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट आप लोग क्या कीजिए बाबू, फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। इतना मेहनत कर रहे हैं तो फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट आप लोग क्या कीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी बच्चों के पास हेल्प हो सके, यहाँ पे देखिए पहुँच सके और उनका हेल्प हो सके। बहुत सारे ऐसे गरीब बच्चे होते हैं जो ऑफलाइन नहीं पढ़ पाते हैं, तो उनको फ्री में पीडीएफ भी हम देते हैं और यहाँ देखिए क्लास भी कराते हैं फ्री में। तो आप लोग शेयर कर दीजिएगा तो उनका भला हो जाएगा। देखिए यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकॉन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप लोग इसका पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ आप देखिए ऑनलाइन टेस्ट आप लोग कैसे दे सकते हैं। तो चलिए आप लोग बने रहिए, हम अभी आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में गूगल या क्रोम को ओपन करना है और ऐसे सर्च बार देखिएगा, इसमें लिखना है आपको ask board. यहाँ आप देखिए ए एस के और यहाँ आप देखिए बी ओ ए आर डी, यहाँ आप देखिए ask board लिखिएगा और उसे सर्च कर दीजिएगा। जैसे ही सर्च कीजिएगा ऐसा पेज आएगा ask board. यहाँ आप देखिए होम लिखा होगा, इस पर आप लोग क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ आप देखिए आपका होम पेज खुल के ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहला काम बाबू आपको ये करना है कि ऐसा आपको अगर ऐड दिखे खोलने के लिए दे तो आप लोग इसे खोल दीजिएगा ताकि यहाँ आप देखिए पेज रिफ्रेश होके और यहाँ पर देखिए आपका पीडीएफ डाउनलोड होने लगे। तो अगर आपको यहाँ आप देखिए ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं आता है, तो अगर आप लोग ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो यहाँ आप देखिए टेस्ट लिखा है, इसी पे आपको सिंपली एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देखिए एक ऐड आएगा, बंद करे खोले, तो आप लोग को क्या करना है, खोले पे क्लिक करना है। याद रखिएगा खोले पे क्लिक करना है, फिर बैक आ जाना है। ऐसे कर देने से आपका पेज रिफ्रेश हो जाएगा और बार बार ऐड नहीं आएगा। तो यहाँ आप देखिए टेस्ट पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद से यहाँ आप देखिए सबसे ऊपर वाला टेस्ट पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही उस पर क्लिक कीजिएगा ऐसा पेज खुलेगा तो आपको क्या करना है, सिंपली नीचे आना है, नीचे आना है, नीचे आना है, नीचे आना है। जैसे ही नीचे आएंगे यहाँ देखिए स्टार्ट का बटन दिखेगा, स्टार्ट के बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपका अपना नाम लिखना है। मैं यहाँ पे देखिए ask board लिख देता हूँ, आप लोग अपना नाम लिखिएगा। हम यहाँ पे देखिए चैनल का नाम लिख के यहाँ पे देखिए नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे देखिए टाइमर चलने लगेगा। दस मिनट में आपको यहाँ पे देखिए बीस प्रश्नों का जवाब देना है। तो आप लोग आइए फटाफट ऑनलाइन टेस्ट जरूर दीजिए। और यहाँ पे देखिए पीडीएफ और नोट्स डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ आप देखिए यहाँ आप देखिए, जैसे यहाँ आप देखिए एक नोट्स डाले हैं, अभी इसका नोट्स हम डाल देंगे। यहाँ आप देखिए मात्र 10 मिनट में इसका नोट्स डालेंगे तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे यहाँ आप देखिए विद्युत धारा का 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का पीडीएफ डाले हैं, तो उसी तरह यहाँ आप देखिए आपको दिखेगा biology chapter 2 PDF objective. तो यहाँ आप देखिए आपको उसी पे क्लिक करना है। क्लिक करके आपको कुछ नहीं करना है, नीचे आते जाना है, नीचे आते जाना है, नीचे आके यहाँ आप देखिए यहाँ पे ऐसे ही लिखा होगा biology chapter 2 PDF download और क्लिक। यहाँ आप देखिए क्लिक करेंगे वैसे ही आपका पीडीएफ डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग इसी प्रकार क्या कर सकते हैं, अपना पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं इसी अगली क्लास में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.